कि या अधिक सिंपल वर्ष अगर मैं दूं थो हम कह सकते हैं कि डंट हर जो है वह उड़्वा से हमारा चौर्ण कर रहा है ँद्ला। किसे समझ सकते हैं डंट के अधिक ऐह व्यर्ण। then is इस एक्स्परिमेंट को यहां पी जो मैंने दो डौट्स करके रखें बलून के उपर जो हमारी यूद्वर्स के मिल्की भेजों हो उनको प्रेसर्ट करता है और यह जो बलून है वो हम यूँवर्स को मानें गे वह कुनकि यूवर्स इक्सपंड कर रहे हैं तो हम इस बलून को भी एक्सपंड ही करें तो देखते हैं इसके अब आवा लेकिन इसम जञा है वो फ्रवर अगर आप और भी ज्यादा हवाड आलू तो एक्चुली यह है दो डॉट्स और उनके बीच का डिस्टंस और भी जादा बढ़ चुका है तो इसी तरह से जैसे जैसे यूनिवर्स एक्सपेंड होता जाएगा या फिर जैसे जैसे बलून बढ़ा होता जाएगा इन दो डॉट्स के बीच का distance बढ़ने लगेगा इसी तरफ से यूणिवर्स पि जैसे जैसे expand होने लगेगा जैसे जो galaxies हैं, इनके बीच का distance भी बढ़ने लगेगा तो ये जो force है, वो लगी कैसे? तो यहां पर कुछ तो ऐसी चीज है जो फोर्स लगा रही है एक observation जब हमने टेलिस्वोप के जरिये की तो हमें पता चला कि जो गैलेक्सी हमसे जितना दूर है उतनी ही उनकी स्पीड भी जाता है हमसे दूर जाने की मतलब कि जो velocity है वो distance से proportional है मतलब कि उन distance के बीच में कुछ तो ऐसा जरूर है जो उनके उपर repulsive force लगा रहा है यह repulsive force चू लग रही है किस वज़े से है यह तो हम नहीं जानते है और इसी मिश्री की वज़े से हमने इसे नाम दिया है डार्क एनर्जी को समझना हमारे लिए इसले भी important है क्योंकि जो 68% तक का universe है वो डार्क एनर्जी से ही बना हुआ है लेकिन हम ordinary हमारी life के अंदर डार्क एनर्जी से होने वाला repulsion को नहीं देख सकते है क्योंकि डार्क एनर्जी की जो डेंसिटी है वो काफी जादा कम है डार्क एनर्जी की डेंसिटी एक्प्रोक्सिमेटली 7 इंटू 10 इस्टू माइनस 13 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है जो हम कहने सकते हैं कि ordinary matter और डार्क मैटर से भी काफी जादा कम है इसी वज़े से अगर हम कोई scientific experiment के जरिये डार्क एनर्जी का पता लगा न चाहें तो laboratory के अंदर वो करना बहुत ही impossible जैसा ही है क्योंकि density बहुत कम है तो वो उसका असर ही नहीं दिखाती लेकिन universe जैसे large space के उपर जहां तो दो मिल्की भी इसके बीच काम तक काफी जादा होता है तब डार्क एनर्जी की बज़े से होने वाला जो repulsive force है वो हम देख सकते है इनिवर्स के इस expansion को ऐसे भी समझाया जा सकता है कि हमारे इनिवर्स के अंदर जादा से जादा और और जादा space create होती ही जा रही है यह creation of the space हो सकता है कि space की कोई fundamental property भी हो तो इस property की वज़े से हम डार्क एनर्जी को भी समझ सकते हैं तो यहां पे आप कुछ diagram देख सकते हैं जो इस paper में मैंने बना के रख्या हो रहे हैं यहां पे जो space मैंने चौरत box के अंदर बनाया है और कुछ dots मैंने बनाया है जो है A1, A2 और A3 अगर space की ऐसी कोई property है जो अपने आप में ही जादा से जादा space बना रही है तो इसकी वज़े से जो जो object है A1 और A2 उनके बीच का distance बढ़ने लगेगा और यह समय के साथ जादा से जादा बढ़ता ही चला जाएगा एक्चुली यह space Q बढ़ रही है और space की ऐसी properties Q है वो हम अभी तक नहीं जानते लेकिन हाँ यह भी बात बताना जरूरी होगा कि अगर जो object जो है वो जादा close में होगे और उनके बीच में gravitational attraction जादा होगी तो यह जो repulsion होगा वो space की expansion की वज़े से वो नज़त नहीं आएगा लेकिन फिर भी space तो expand हो ही रही हो भी तो इस तरह से dark energy हो सकता है इसकी space की कोई basic सी property हो लेकिन हम नहीं जानते जादा dark energy के बारे में और scientist और researcher अभी भी dark energy को समझने में लगे हुए है अच्छा रखता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो आप पसंद आये होगी है अच्छे लगी है तो like कीजिए ना बुरू लगे हो तो dislike कीजिए और friends comment जरूर कीजिए सच्छाइब कीजिए और अगर आपको universe से related कोई भी pushments है तो आपको comment में लिखतीजिए मैं जरूर उनके